जिन परस्टीतियों में सारुदीन जी की मौत हुई वा मौत संदिक थी कितना ही नहीं पहला आदमी होगा जिनें उनकी मिट्टी भी नसीब नहीं होने लिए गुवां के सभी जाती धर्बर की लोग हिना सायब को अपनी बेटी अपनी बहु मांगर चाहती हैं कि वो उनका प्रते निजित करें मैं परस्टीतियों में लालो प्रसाद यादो जी के समात और उनकी भावना आद नहीं हो जिन परस्टीतियों में सारुदीन जी की मौत हुई वा मौत संदिक थी और आज तक न्याय नहीं नहीं है अपनोंने भी न्याय की बात नहीं उठाए और ये बात हुँ लगातार कह रहे हैं कि उन्हें नहीं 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 पहला आदमी होगा जिन्हें उनकी मिट्टी भी नसीब नहीं होने लिए और हम और हमारे साथी चाहते हैं उनको नहीं सिवान के सभी जाती धर्ट बर की लोग हिनासायब को अपनी बेटी अपनी बहु मांकर चाहते हैं कि वो उनका प्रतेदित करें और पप्पु यादब के लिए जंता की अवाइब भगवान का संदेश है, उससे बड़ा मेरे लिए कुछ भी नहीं है, ना मेरे लिए कोई डल है ना कुछ, मेरे लिए भगवान का संदेश सबसे बड़ा बाद है, हम और हमारे साथी, हमारे नेता, और हमारे सिवां के सारे यहां आइगे, हमारे पुर्वढवर्दह, मुख्याजी, इलापारसर हमारे सारे लोग साProडिल से शाबROदिल सहए कर फिंड झाल य्जाई जाएगे और हमारे सभी बिहार थे साथ ही वहाँ जाएगे और हर किमत तर हमारे नेता सब लोग सिवान जाएंगे और पूरी थाकट के साथ वहां हमारे नेता करेंगे हमारी जब जौरत महसूस होगी हमारे नेताओं को तो मैं भी सिवान दूसरी तरह पाटली पुत्रा और पट्ना के सारे साथ यहां आएं और छपड़ा के भी मेरे पीन बार मुख्या रहे हैं अद्यर्ट डिली प्रह जी मंटू जी सभी लोग यहां मौजूद हैं मैं हमेशा कहता रहा हूं कि लालों तरसाद यहां जी के समात और उनकी भावना आत ना हो और मेरे दिल की गराई से मेरी इक्षा है मिशा जी और रहोनी जी जो समाजी राजिनितिक और संगर्स ने हमेशा खरे रहे हैं वो निश्यत रुप से चनो जी देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दवाना न भूलें